नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। उत्तर प्रदेश में 9 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने वाले हैं और उपचुनाव को लेकर सभी राजनीतिक पार्टियों की तैयारियां काफी तेजी से होती हुई नजर आ रही हैं। देखा जाए तो उत्तर प्रदेश के आम चुनाव में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी को एक बड़ा झटका लगता हुआ नजर आया था, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी महज 33 सीटों पर ही अपना कब्जा जमा पाई थी और वही भारतीय जनता पार्टी पिछले लोकसभा चुनाव में 62 सीटों पर जीत दर्ज करने में कामयाब होती हुई नजर आई और इंडिया गठबंधन के माध्यम से समाजवादी पार्टी ने 37 तो कांग्रेस ने 6 सीटों पर उत्तर प्रदेश में अपना कब्जा जमाया और जीत का परचम लहराया। और ऐसे में अखिलेश यादव का कद उत्तर प्रदेश की राजनीति में बढ़ता हुआ नजर आया, जिसके बाद से अब उपचुनाव को लेकर अखिलेश यादव पूरी तरह से तैयारियों में जुटते हुए नजर आ रहे हैं। देखा जाए तो उत्तर प्रदेश में होने वाले उपचुनाव को सेमीफाइनल के तौर पर देखा जा रहा है, क्योंकि फाइनल की जो घोषणा है वो कर दी गई है और वो फाइनल 2027 का विधानसभा का चुनाव होना है। और ऐसे में उत्तर प्रदेश में 9 विधानसभा सीटों पर जो उपचुनाव होगा उसमें जो समीकरण बनते बिगड़ते हुए नजर आएंगे सभी राजनीतिक पार्टियों के लिए, वो कहीं ना कहीं उनके सियासी भविष्य या 2027 के विधानसभा चुनाव में उनके नतीजों को यहां पर, अ, दिखाते हुए नजर आ सकते हैं। क्योंकि देखा जाए तो जिस तरह से मायावती को लोकसभा चुनाव में एक बड़ा झटका लगा और एक भी सीट उनके हाथ नहीं लगी, ठीक उसी प्रकार से, अ, अगर बात की जाए यहाँ आज़ाद समाज पार्टी की, तो पहली बार लोकसभा चुनाव में ताल ठोकी और पहली बार में ही नगीना से चंद्रशेखर आज़ाद ने एक बड़ी जीत दर्ज की और दूसरी विधानसभा सीट पर उनको हार का सामना करना पड़ा। तो स्थिति साफ है कि मायावती का कद उत्तर प्रदेश की राजनीति में घटता नजर आ रहा है, तो वहीं अखिलेश यादव का कद काफी तेजी से बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो क्या उत्तर प्रदेश के अंदर होने वाले विधानसभा के उपचुनाव में अखिलेश यादव अपनी तमाम जिताऊ सीट यानी कि 5 जिताऊ सीटों पर कब्जा करते हुए नजर आएंगे? और क्या केवल 5 जिताऊ सीटों पर ही कब्जा करेंगे या फिर अन्य सीटों पर भी कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी का दबदबा कायम रहेगा? क्योंकि देखा आपने किस तरह से अखिलेश यादव पहले 7 सीटों पर प्रत्याशियों का ऐलान कर देते हैं, उसके बाद कांग्रेस को कहीं ना कहीं गठबंधन में चुनाव लड़ने की बात कहते हुए नजर आते हैं, लेकिन कांग्रेस 3 सीटों की मांग पर अड़ी हुई थी। अखिलेश यादव केवल 2 सीटें कांग्रेस को सौंपते हुए नजर आए, लेकिन उसके बाद कांग्रेस हाईकमान द्वारा प्रेशराइज करने के बाद कहीं ना कहीं अखिलेश यादव राजी हुए और अब उनको एक और सीट देते हुए नजर आ रहे हैं। तो अब ऐसे में जिस तरीके से कांग्रेस के पाले में 3 सीटें जाती हैं और अखिलेश यादव अपने पास 6 सीटें रखते हैं, तो इस उपचुनाव में क्या इंडिया गठबंधन एक बार फिर से बड़ी जीत का परचम उत्तर प्रदेश में लहराता हुआ नजर आएगा? और क्या कुछ यहां पर भारतीय जनता पार्टी का सियासी भविष्य रहेगा, ये भी एक अहम सवाल बनता हुआ नजर आ रहा है। फिलहाल आपको इस मुद्दे पर क्या कुछ लगता है, आप अपनी राय हमें कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए SPN9news।